हम एक क्वेश्चन पे आ जाते हैं जो बोला था कि ये करते हैं, इंपॉर्टेंट भी बताया था, देखो अब ये कर लेते हैं, ठीक है। चलो आ जाओ, अब आपको समझ में आ जाएगा। Prepare income statement, find EPS. तो सर ईपीएस बोला गया है, इनकम स्टेटमेंट ईपीएस ही होता है। वैसे ईपीएस का फॉर्मूला बताया था आपको कि नंबर ऑफ इक्विटी दे रखा है तो होता है हमारा earning after tax divided by number of share. अगर सब कुछ दे दें शेयर होल्डर को, ले लो भाई ले लो ले लो, तो इसको डीपीएस भी बोल दो, ठीक है ना। तो आइए इनकम स्टेटमेंट बनाने को बोला गया है और अभी भी अभी हमने सीखा भी है, तो फटाफट इनकम स्टेटमेंट बना भी लेते हैं। तो सबसे पहले हम लिखेंगे क्या, सेल्स, फिर माइनस क्या करेंगे, फिर जो रिजल्ट आएगा, फिर क्या माइनस करेंगे, फिक्स कॉस्ट, फिर जो रिजल्ट आएगा ईबीआईटी, फिर क्या माइनस करेंगे, इंटरेस्ट, फिर क्या आंसर आएगा, ईबीटी, फिर क्या माइनस करेंगे, टैक्स। ये तो एकदम अच्छे से याद होना चाहिए। फिर क्या आएगा हमारा, ईएटी। अब हमारा ईपीएस निकालने को बोला गया है, तो EPS is equal to EAT divided by number of, तो ये तो देखो फट से बन गया। अब जो जो डिटेल है ठीक है, नहीं है तो पहले बना लेते हैं, फिर जैसे पीछे करा था वैसे कर लेंगे। मैंने बताया कि पीवी रेशो जो होता है ना वो कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज होता है। पहले नहीं बताया हो तो अब मैं लिख रहा हूं कुछ चीजें ऐसे फॉर्मूले वाले चार्ट जहां पे है ना, मैंने बोला था लिखना, तो ये जो छोटी छोटी चीजें हैं क्वेश्चन में पिक करना पड़ रहा है, वो चीजें वहां जरूर रिमाइंडर के टाइप से लिखिए, नहीं तो ये छोटी चीजें एग्जाम में क्लिक नहीं होगा तो पीवी रेशो में कुछ तो बताया था, कुछ तो बताया था, तो वो फिर रह जाएगा आपका। सारा खेल इसी का ही है। आपको operating leverage कितना दे रहा है, ये पंद्रह सौ वन पॉइंट फाइव है और ये वन पॉइंट फोर टू है। अगेन आपको इंटरेस्ट दे दिया, टैक्स रेट दे दिया और नंबर ऑफ इक्विटी शेयर दे दिया। तो सबसे पहले हम बात करें तो प्रिपेयर इनकम स्टेटमेंट, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करें तो हम कौन सा फॉर्मूला यहाँ पे ओपन करेंगे जिससे रिलेटेड कुछ जानकारी हो। तो इंटरेस्ट है तो हम क्या निकालेंगे यहाँ पे, डी डी एफ एल, जैसे पहले किया। तो यहाँ पे फिर से हम फॉर्मूले को थोड़ा मॉडिफाई करने वाले हैं, ईबीआईटी और डिवाइडेड में हम ईबीटी ना लिख के हम क्या लिख दें, ईबीआईटी और माइनस में क्या लिख दें, इंटरेस्ट लिख दें, तो हमारा काम बन जाएगा यहाँ पे, है कि नहीं। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, हमें दे रखा है 1.42, four two one, EBIT EBIT रह जाएगा, डिवाइडेड बाय ईबीआईटी ईबीआईटी रह जाएगा, माइनस में इंटरेस्ट आपको क्वेश्चंस में दे रखा है that is आठ हज़ार, तो इससे मल्टीप्लाई करोगे तो one point four two one EBIT minus में इंटरेस्ट मल्टीप्लाई करो क्या आता है, मल्टीप्लाई करो one point four two one into में आठ हज़ार, ग्यारह हज़ार three six eight is equal to EBIT. तो अगर मैं यहाँ पे ईबीआईटी निकालूं आपके सारे इक्वेशन को करके, तो डिवाइडेड बाय आपका आ जाएगा point four two one, that is आपका आ गया लगभग सत्ताईस हज़ार। देखिए यही आएगा ना, इधर से माइनस करेंगे क्योंकि ये अकेला अपने आप में वन है, इधर करेंगे तो four two one EBIT आएगा, इसको डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा। पिछले वाले क्वेश्चन में तो सर आपने डिवाइड नहीं किया तो बचा ही नहीं था, दो में से एक माइनस होके क्या बच गया था हमारा,
ये लास्ट में डबल सिक्स आ रहा है।
किसमें
Two seven zero six.
Two seven six six, मैंने पूरा डिजिट लिया है, मेरा सेवन टू आ रहा है, आपने ये पूरा लिया है फोर टू वन, हाँ तो वन भी लो ना,
हाँ।
तो लगभग लगभग आ रहा है, तो मैंने सत्ताईस हज़ार मोटा मोटा ले लिया। ठीक है, बुक वालों ने क्या करा एक बार चेक करो, सत्ताईस हज़ार ही लिया होगा, नहीं तो वो हो सकता है कि वो पॉइंट में भी ले ले हम, ठीक है ना। तो आप पॉइंट एक बार वन हटाने की वजह से देखो साठ सत्तर रुपए का हमारा फर्क पड़ गया, तो वो हो जाता है। अब चलिए हमने ईबीआईटी निकाल लिया, अब हम डीओएल का फॉर्मूला ओपन कर दे क्या, डीओएल क्या हो जाएगा हमारा कॉन्ट्री डिवाइडेड बाय ईबीआईटी, तो ये हमारा one point five is equal to country नहीं पता, ईबीआईटी सत्ताईस हज़ार, तो सत्ताईस हज़ार को वन पॉइंट करोगे तेरह, सत्ताईस और तेरह कितने हो गए कंट्रीब्यूशन कितने चालीस हज़ार
चालीस हज़ार पाँच
अब इंपॉर्टेंट डेटा फिल करते हैं। सेल्स नहीं पता, वेरिएबल कॉस्ट नहीं पता, कंट्रीब्यूशन पता चल गया चालीस हज़ार पाँच सौ। फिक्स कॉस्ट नहीं पता, ईबीआईटी पता चल गया। इसके ऐसे सत, कितने हैं? सत्ताईस हज़ार। तो फिक्स कॉस्ट निकाल सकते हो, इसके बीच का डिफरेंस तो कितने हो गए? तीस, दस, तेरह हज़ार पाँच सौ, तेरह पाँच सौ, ठीक है। इंटरेस्ट पता है हमें पहले से आठ हज़ार, तो सत्ताईस में से आठ गए तो बचे कितने? उन्नीस, उन्नीस हज़ार पक्का ना? उन्नीस, उन्नीस पे टैक्स कितने परसेंट दे रखा है हमें? तीस परसेंट। उन्नीस का तीस सत्तावन, फिफ्टी सेवन हंड्रेड, यही होगा ना? और उन्नीस कितने बचे करो, तेरह हजार, ठीक है। अब थोड़ा सा ऊपर की तरफ चल लेते हैं, यहाँ तक इनकम स्टेटमेंट तैयार हो गया, ऊपर की तरफ चलते हैं। तो हमें कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज पता चल गया है, दैट इज एग्जामिनर ने यहाँ चालाकी खेला कि वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज नहीं बताया था। मतलब मैं मानूं तो पिछले क्वेश्चन से आसान क्वेश्चन ये है, क्योंकि पिछली बार वेरिएबल कॉस्ट का परसेंटेज था, हमने दिमाग लगा के कंट्रीब्यूशन का परसेंटेज निकाला और यहाँ पे आपको दे रखा है, ठीक है। तो अगेन ये कैसे करोगे आप, छियालीस पाँच सौ, तो ये अब सिक्सटी हो जाएगा, है ना। अगर कंट्रीब्यूशन चालीस है तो ये सिक्सटी हो जाएगा, तो फोर्टी करो इसको, निकालो क्या आता है, साठ और प्लस चालीस पाँच सौ में one zero one two five zero. ये क्या बना रहे हैं हम? इनकम एंड ईपीएस, दोनों चीजें हो गई ना इसमें। ईपीएस बता दो आप फटाफट से सर, वेरी सिंपल। ईपीएस क्या होगा? One three three double zero divided by number of share दस हज़ार, दस हज़ार है,
One point three.
One point three three. Check कर लीजिए ये, देखिए आप, किसी का डाउट?
किसी स्टूडेंट का डाउट? बच्चों ने कहा सर कोई डाउट नहीं है। चलो हम आगे बढ़ते जाते हैं। अब ये वाला सवाल होमवर्क में अभी तक नहीं दिया ना, अब होमवर्क में देते हैं, आप अपना दिमाग लगाओगे। क्या लिखा है मैंने पढ़ा भी नहीं कि using the financial leverage by what the percentage change taxable income increase in EBIT in case by six percent, और अगले वाले पॉइंट में परसेंटेज चेंज सेल्स वगैरह जो बोल रखा है ये आपने पढ़ना है, ये सारी चीज़ें। एक क्लास और लगाएंगे इसमें,
तो ऑपरेटिंग निकालना है।
ऑपरेटिंग ही निकालना है। सबसे पहले तो मैं net worth, debt equity ratio पहले आ, चलो मैं कर ही देता हूँ, मैं सोच रहा था बाद में कराऊं, लेकिन बताओ डेट इक्विटी रेशियो का formula is equal to डेप्ट अपॉन में इक्विटी, ठीक है। अब लिख भी रखा है debt upon equity three by one. और नेटवर्थ ये क्या होता है पता है आपको? नेटवर्थ is, तो ये छोटी छोटी बातें हैं जो लिख लेना है आपको, जहां फॉर्मूला लिखोगे तो कहीं ऐसा आ गया तो बोलो सर पता ही नहीं चला। तो नेटवर्थ क्या होता है हमारा? इक्विटी होता है। तो यहां से अगर हम debt equity formula find out the operating leverage बोला हुआ है, तो यहाँ find out the financial leverage बोला है। financial leverage के लिए चाहिए इंटरेस्ट, और इंटरेस्ट के लिए चाहिए हमें डेट, और हमें डेट का रेट दे दिया सिर्फ इसने, ये नहीं बताया कि कितना कर्जा है, सिर्फ क्या बता दिया डेप्ट मतलब सिर्फ भैया बारह परसेंट से ब्याज देना, ओके चलो। ऑपरेटिंग प्रॉफिट बता दिया, ऑपरेटिंग प्रॉफिट क्या है हमारा ये ईबीआईटी, ऑपरेटिंग प्रॉफिट क्या हो गया हमारा ईबीआईटी, ठीक है ना। चलो तो अब यहां पे डेट इक्विटी रेशियो क्या था हमारा थ्री बाई वन, और डेट नहीं पता तो डेट को डेट रख दो, इक्विटी तो पता है भाई कितना है, तो डेट पता चल गया, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो इंटरेस्ट भी पता चल गया I think. Interest क्या होगा सेवेंटी फाइव लाख का कितने परसेंट, बारह परसेंट, तो क्या आया नाइन, नाइन लाख आ गया, नौ लाख आ गया। अब प्रॉफिट भी पता है, ये भी पता है, सेल्स दे रखा है, वेरिएबल कॉस्ट दे रखा है, फिक्स कॉस्ट दे रखा है, ये क्यों दिया भाई?
अच्छा दो क्वेश्चन है, ये वाला क्वेश्चन तो होमवर्क में ही जाना चाहिए भाई। मैं बता दूं यहाँ पे सिक्सटी परसेंट इसका निकालोगे, चालीस पाँच बीस, बीस हजार आ गया कॉन्ट्री, और फिक्स कॉस्ट माइनस कर दो बारह हजार, तो आठ हजार आ गया आपका ईबीआईटी, तो इसमें से डिवाइड कर दो, हो गया है ना। इसमें तो था ही नहीं, मेन तो इसमें दिमाग लगाना था बी पार्ट में, तो मैं बी पार्ट कर रहा हूँ, लिख भी दो भाई बी पार्ट कर रहा हूँ। अब नौ लाख पता चल गया। अब आपको ईबीआईटी पता है, जो कि मैंने बताया ऑपरेटिंग प्रॉफिट को बोलते हैं, that is बीस लाख, और आपको ईबीटी पता चल गया, that is बीस लाख माइनस में नौ लाख, यही होगा ना। तो डीसीएल निकाल लो, डीएफएल सॉरी, डीएफएल हो गया हमारा, यानी बीस लाख one point eight one, eight one eight one चल रहा है वो तो बताइए, आया समझ में? ठीक है, तो चैप्टर अभी तक आप देख रहे होगे कि कॉर्पोरेट अकाउंट के जैसा तो नहीं है कि भैया इतना फॉर्मेट ये हर एक क्वेश्चन में दस मिनट मैक्सिमम लगना है आपको। अगर आपको सारा कॉन्सेप्ट क्लियर है, चीज़ें पता है, टर्मोलॉजी, और मैं धीरे धीरे इसलिए लेके चल रहा हूँ, जैसा भी पीछे पता चला अरे पीवीआर को कंट्रीब्यूशन ही बोलते हैं, अरे हम प्रॉफिट को तो हम क्या बोलते हैं, जो प्रॉफिट ईबीआईटी को प्रॉफिट ही बोलते हैं। यहाँ पे पता चला नेटवर्थ क्या होता है, हमारा कैपिटल होता है, इसको शेयर होल्डर फंड भी बोल देते हैं कई बार। चलिए, यानी हम बढ़ते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं सारे सवाल। ये तो होमवर्क दे दिया मैंने आपको, एक दिन लिया है, रखा है मैंने कि भाई एक दिन रखते हैं, इसकी मैं वीडियो डाल दूंगा, ठीक है, वीडियो डाल दूंगा इसकी मैं, नहीं हुआ तो इसकी तो वीडियो मिल जाएगी। ये भी हो गया ना हमारा, हो गया, आ जाओ, ये भी हो गया था, चलो आ जाओ। ये नहीं हुआ, नहीं हुआ तो आपको थोड़ा टेंशन दे देते हैं, ठीक है। Percentage increase in earning per share, earning per share क्या होता है, जो कि आज ही आज बताया, तो कैसे निकालेंगे, सारी डेटा दे रखा है। मेरे को लगा रिपीट तो नहीं हो गया, कुछ कुछ वैसा है जैसे पहले हमने देखा था क्वेश्चन, शायद ये
अब ये कुछ
सेम है।
सेम ये भी हम इलस्ट्रेशन बोल
हाँ, मतलब कि बहुत सारी चीजें इसमें आ गए हैं ना, कुछ करा है, चलो चलो कोई बात नहीं, ये हो चुका है। एक दिन और देते हैं।
बस खत्म ही हो गया फिर तो। इसके प्रैक्टिकल प्रॉब्लम है भी या नहीं है? प्रैक्टिकल भी कर लेंगे अगली क्लास में। दिखाना एक बार प्रैक्टिकल कितने हैं। इसके बाद ईपीएस ईबीआईटी स्टार्ट करेंगे। सर सत्ताईस हज़ार बताना इलिस्ट्रेशन तेरह में। सत्ताईस हज़ार आप पूरे पूरे लो तो सत्ताईस हज़ार दो आएगा, तो राउंड फिगर करके सत्ताईस हज़ार ले लिया। हाँ इसमें है क्वेश्चन, सात क्वेश्चन है, वो सातों के साथ कर सकते हो। नहीं होगा तो मैं करा दूंगा। इसमें आंसर दे रखे हैं, हाँ छोटे छोटे आंसर तो हैं हेल्प के लिए, और काफ़ी सारे आंसर में एरर है, मैं पहले बता दूं, तो जब नहीं होगा तो जो मैं करा दूंगा फिर उसके हिसाब से पता चल जाएगा, कुछ में है कुछ में नहीं है। सत्ताईस हज़ार बताना कैसे आया, कौन से क्वेश्चन में सत्ताईस हज़ार, अभी वाले क्वेश्चन की बात चल रही है ना, सत्ताईस हज़ार ये था लास्ट सत्ताईस हज़ार, ना ना ये नहीं था, ये था शायद इससे पहले ये, हाँ। अब बच्चे पूछ रहे हैं सत्ताईस हज़ार कैसे आया
क्या वो ईबीआईटी वाला सत्ताईस हजार।
ये। इसको सही से आप इक्वेशन को सॉल्व करोगे ना, जैसे इसमें से आप four two one point four two one divide करोगे, इक्वेशन करना है ऐसे तो आ जाएगा आपका। इलिस्ट्रेशन तेरह यही तो है। ये देखो मैं बता देता हूँ, जब मैं इधर से ई बी I T इसको माइनस करूंगा, इक्वल को ले जाऊंगा तो माइनस हो जाएगा, तो बचेगा कितना one one three six eight divided by बचेगा पॉइंट फोर टू वन, तो आप देखोगे आ रहा है सत्ताईस हज़ार दो रुपये चौंतीस पैसे, तो twenty seven thousand two rupees thirty seven पैसे आ रहे हैं। तो टू रुपीज़ को भी इग्नोर किया, थर्टी सेवन को, तो ओवरऑल हमने ले लिया ट्वेंटी सेवन थाउजेंड ताकि हमारा काम बन जाए। और financial management में इतनी छेड़खानी करनी हमें अलाउड रहता है कि डेटा के साथ आप इधर उधर कर सकते हो, लेकिन वही चीज़ अकाउंट्स में नहीं अलाउड होता इतना हमें। तो यहाँ पे हमें आप ये दो तीन रुपए की बात करो, अभी हजारों को हम हेर फेर कर देंगे आगे, कि चार पाँच हज़ार रुपये चेंज आगे आंसर में चलेगा, तो आगे चलेंगे ना। चलिए तो नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। अगली क्लास कब है सर? अगली क्लास हमारी सेम टाइम पे रहने वाली है, और अगली क्लास में हम करेंगे एक और क्लास रख रहे हैं इसके लिए स्पेशली। मैं चाहूँ तो आज भी ख़त्म हो सकता था, लेकिन एक और क्लास एक्स्ट्रा रख दिया है। चलो, यानी हम अपकमिंग, आज क्या डे है? मंडे, मंडे आज, कल संडे था, मंडे है, तो फ्राइडे को हम स्टार्ट करने वाले हैं। That is हमारा चैप्टर का नाम है ईपीएस, EBIT, तो देखो ईपीएस और ईबीआईटी ये तो चीजें यहीं सीख ली है, तो वहाँ काम आसान हो जाएगा। एक पॉइंट वहाँ सीखना होगा, दैट इज इनडिफरेंस पॉइंट, ठीक है ना, वो भी बड़े आसानी से सीख जाएँगे। तो मैं इस चैप्टर से रिलेटेड रिलेटेड ऐसे आगे बढ़ते जाएँगे। हाँ, अगला चैप्टर उस बच्चे को बिल्कुल समझ में नहीं आएगा जिसको leverage नहीं आ रहा होगा, इनकम स्टेटमेंट नहीं आ रहा होगा। बेसिकली मैं अगले चैप्टर में फिर बोलूँगा ईपीएस ऐसे निकलता है, तो फिर वहाँ पे कंफ्यूज मत होना कैसे निकलता है, जो यहाँ सीख लिया वही है वहाँ पे। चलिए, वेरी वेरी गुड नाइट, मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में।